बिधायकों को किट्नेप कर लीजेगा, और कोई विधायक का भाई कंप्लेन करेगा, तो पुलिस के हाथ पे हाथ धरे बैठी होगी। RJD के एक विधायक के एक काई करता को कोई नहीं खरी सकता है, याद रखें। RJD और कांग्रेस के पास कोई आंकड़ा है नहीं, वो भडम फैलाण है। सरकार ने अपना इकवाल ही नहीं, अपना जनादेश, अपना विष्वास भी लगता है खो दिया है। बिहार में पलपल बदलते राजनीतिक समिकरण ने सियासी हलचल तेज कर रखी है। 12 फरवरी को होने वाले फ्लोटेस से पहले पूरी राद गहमा गहमी चलती रही। तेजिस्वी यादव के घर के बाहर भारी पुलिस बलतेनाद दिखा, राद भर नेताओं और राजनीतिक पार्टियों की ओर से फीट और पोस्ट आते रहे। इंडी और विपक्षी महागट बंधन दोनों ही इस वक्त जोड तोड करने की कोशिश में लगे हैं। 11 फरवरी यानि कल राद आरजेडी नेता तेजिस्वी यादव के घर पर पुलिस पहुंची। इससे पहले आरजेडी समर्थक नाराज हो गए और खूब हंगामा किया। आखर पूरी राद बिहार में क्या चला और अब तक क्या अपडेट सा हैं? आईए आपको विस्तार से बताते हैं। आरजेडी विधायक चेतन आनंद के परिवार की ओर से पटना पुलिस के पास शिकायत पहुंची। कहा गया है कि उन्हें किडनाप करके तेजस्वी के आवास पर रखा गया है। अब जिन चेतन आनंद की तलाश में पुलिस तेजस्वी आदफ के घर छापे मारी करने गई, उनके दो विडियो सोशल मीडिया पर खूब बाइरिल है। एक में दिखा कि वो तेजस्वी आदफ के दाहिने तरफ बैठ कर आग से अपना हाथ सेक रहे हैं। गाने सुन रहे हैं। वह दूसरे विडियो में तेजस्वी आवास पर वो क्रिकेट खेलते नज़र आए। इसके बाद पुलिस वापस लोड दे। लेकिन सुरक्षा बलो की तैनाती जारी रही। ग्यारा फरवरी के रात तेजस्वी के घर पर पुलिस की बार बार आवजाही को लेकर आरज़ेडी ने एक्सपर पोस्ट करते हुए पुलिस भेज तेजस्वी जी के आवास को चारों तरफ से घेर लिया है ये किसी भी तरह से किसी भी बहाने आवास के अंदर घुसकर विधायकों के साथ अप्रिय घटना करना चाहते हैं बिहार की जनता नितीश कुमार और पुलिस के कुकर्म देख रही है याद रहे हम डरने और जुकने वालों में से नहीं है जै बिहार जै हिल वहीं दूसरी हो और जैसे ही समर्थकों को तेजस्वी आदव के घर के बाहर पुलिस की तैनाती मिली कारकरताओं ने हंगामा शुरू कर दिया इंडिय टुडे के शैशी भूशन कुमार के रिपोर्ट के मताबिक बिहार पुलिस तेजस्वी आदव के आवास पर दो बार मोची पहली बार आरजेडी विधायक चेतनानंद की किड्नापिंग की खबर को लेकर और इस दौरान उनके आवास के बाहर के हिस्से को छावनी में भी तबदील किया गया साथी सड़क के दोनों और बारिकेटिंग कर दी गई इसके बाद सब्सक्राइब के आवाज में दाखिल हुए कुछ देर बाद जब पुलिस बाहर निकली तो आरजेडी के समर्तकों ने उनकी गाड़ियों के पीछे दोड़कर नारेबाजी की से चल रही है तो उस पर सासन के अधिकारी का आना सरकार ने अपना इकवाल ही नहीं अपना जनादेश अपना विश्वास भी लगता है खो दिया है यह राजद की बैठक है बिधायक दिल की बैठक है भारतिनता पाती अगर कर रही है कार्गिसाला गया में पिंडदान कर वही तमाम आरोपों के जवाब में बीजेपी ने आरजेटी और कॉंग्रेस पर ही भ्रह्म फैलाने का आरोप लगाया है करेगा तो पुलिस के हाथ पे हाथ धरे बैठी होगी किसी भी विधायक को अपने घड़ में बांध कर रखेगा तो पुलिस नहीं जाएगी पुलिस अपना काम कर रही है जहां तक सवाल है आरजेटी और कांग्रेस के पास कोई आंकड़ा है नहीं वो भरम फैला रहे है भार हमारे जो आंकड़े हैं वो जो लोग उमीद पाले हुए हैं वो मायूस हो जाएंगे हमारे आंकड़े हमारे नंबर से भी कई जादे निकलने वाले एंडिये कई विधायक जो है नौट रिचेबल बताया जा रहा है सब संपर्क में हैं कोई नौट रिचेबल नहीं है वो पैदा किया जा रहा है कोई भरम में न रहे एंडिये के विधायक एक जुठ है और और जड़ी कांग्रेस के अंदर लोग मिसिंग हैं वो अपनी फिकर करें इस समय बिहार की राजनीती में जिस शब्द की सबसे जादा चर्चा हो रही है वो शब्द है खेला विहार विधान कुल 114 विधायक हैं इस बीच देर रात ये भी खबर आई कि फ्लोट टेस्स से पहले एंडिये कैंप के कई विधायकों के फोन नहीं लग रहे है उदर जीतर नाम मांजी का भी फोन रात के 10 बज़े के आसपास अन्रीचिबल आया स्विच वाफ आया बिहार में एक और जह हैं कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा सारी जानकारी मेरी साथ ही सुप्रिया ने जुटाई थी मेरा नाम सोनल है देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए ललन टॉफ देखते रहे हैं शुक्रिया